अस्पताल में थूक कर गंदगी फैलाने वालों पर अंकुश लगाने के लिए एम्स प्रशासन ने मरीजों के रिश्तेदारों से कुल 475 खर्रे की पुड़िया, तीन शराब की बोतल जब्त की। इतने बड़े पैमाने पर तंबाकू जन्य पदार्थ मिलने से अस्पताल प्रशासन भी हैरत में है। नागपुर के एम्स अस्पताल में एक अजीब मामला सामने आया है, जहां भर्ती मरीजों के परिजनों से 475 खर्रे की पुड़िया बरामद की गई है, जबकि कुछ शराब की बोतलें भी एम्स जैसे अस्पताल में पाई गई है। एम्स के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर मनीष श्रीगिरिवार ने अस्पताल के गार्ड को प्रवेश करने वाले हर व्यक्ति की जांच कर उनके पास से खर्रा, तंबाकू, सिगरेट मिलने पर जुर्माना लगाने के निर्देश दिए थे। एम्स के संचालक major general doctor Vibha Dutta ने बताया कि 25 से 29 अक्टूबर के बीच 475 खर्रा, तीन देसी शराब की बोतल, 40 चूने की डिब्बी, सैंतीस बीड़ी के पैकेट, पचासी तंबाकू की पुड़िया, तेईस पान मसाला आदि जब्त किया गया। शनिवार को वरिष्ठ डॉक्टरों की मौजूदगी में जब्त सामग्री को नष्ट किया गया। ज्ञात हो कि तंबाकू से कैंसर जैसी बीमारी होती है, ये सभी को पता है। बावजूद इसका सेवन भारी मात्रा में एक चिंता का विषय है। ऐसे में एम्स जैसे अस्पताल में भी लोग इसे खाने से नहीं कतराते, जिस पर अंकुश लगाने के लिए ठोस उपाय योजना की आवश्यकता है।